नमस्कार दोस्तों, मैं Dr.Ajit Kumar पटना बिहार में प्रैक्टिस करता हूँ। आज हम बात करेंगे Low blood pressure, यानी आपका ब्लड प्रेशर हमेशा लो रहता है। इस पे विशेष चर्चा करेंगे और इस वीडियो को अंत तक देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा। यदि चैनल पर नए होंगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और यदि फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लीजिएगा। दोस्तों, ये बहुत सारे वीडियो भी मैंने दिया है इस पे, high blood pressure, low blood pressure, और जो नुस्खा आज हम बताने जा रहे हैं ये पहले भी बता चुके हैं आपको, लेकिन नए सीरीज से इसको बताना सही समझा। बहुत सारे कमेंट्स भी आए थे, फिर से इसको एक्सप्लेन करना बहुत ज़रूरी था। दोस्तों, ये जो Low blood pressure है ये पेशेंट में, काफ़ी पेशेंट में देखने को मिल रहा है। यानी ब्लड प्रेशर तो समझिए कि ब्लड प्रेशर और शुगर दोनों भाई बहन है। यदि आपको ब्लड प्रेशर है तो शुगर हो जाएगा, यानी डायबिटीज़ हो जाएगा, मधुमेह हो जाएगा। यदि आपको डायबिटीज़ है तो ब्लड प्रेशर हो जाएगा। अब ब्लड प्रेशर या तो हाई हो या तो लो हो, लेकिन अधिक केस में हाई ही होता है। इसका सबसे पहला कारण क्या हो सकता है? मोटापा। हाई ब्लड प्रेशर का भी कारण मोटापा था। दोनों का लक्षण और कारण मिलते जुलते ही होते हैं। यानी आपको मोटापा कारण हो सकता है, यानी वजन आपका ज़्यादा होना या तो वजन आपका कम होना, दोनों इसमें है। हाई ब्लड प्रेशर के कारण में मैंने बताया था कि चिंता, तनाव, डिप्रेशन, दोनों के कारण और दोनों के लक्षण में कोई अंतर देखने को नहीं मिलेगा। इसमें भी लक्षण के बारे में यही कि अंधेरा छाने लगेगा, चक्कर आने लगेगा, थका थका सा महसूस करेंगे, चक्कर खाकर गिर भी सकते हैं। कोई अंतर देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन एक चीज अंतर इसमें देखने को मिलेगा कि जो ये आपको जो हाई ब्लड प्रेशर के स्टेजेज मैंने बताया था, स्टेज 1, स्टेज 2, स्टेज 3, ये जो मैंने बताया था इसमें स्टेज नहीं होते हैं। और यदि स्टेज में बांटना चाहे तो स्टेज हो भी सकते हैं। एक चार्ट के अनुसार ब्लड प्रेशर चार्ट के अनुसार 120/80 होना चाहिए। यदि 120/80 से ऊपर है तो यानी आप ब्लड प्रेशर के पेशेंट हैं, हाई है आपका ब्लड प्रेशर, आपको हाई हो चुका। लेकिन 120/80 से नीचे यानी ब्लड प्रेशर आपका लो हो चुका है। अब जाएंगे टेस्ट करवाएंगे तो पता चलेगा कि 120/80 है तो ठीक है, एम एम पर एच जी तो सही है। यदि 120/80 से नीचे है तो समझिए कि आपको ब्लड प्रेशर लो हो गया। अब थोड़ा सा लो होने का मतलब ये नहीं कि ब्लड प्रेशर लो है, कमजोरी के वजह से भी इंसान को चक्कर आता है, उम्र बढ़ने के हिसाब से भी चक्कर आता है, धुंधलापन दिखता है।
इसका मतलब ये नहीं कि ब्लड प्रेशर के लिए गोली लेना शुरू कर दें। आज यदि गोली लेना भी चाहते हैं तो गोली से बचने के लिए मैं जो उपचार बता रहा हूँ उसको आप कर लीजिए, कुछ खर्च होने वाला भी नहीं है। और लगातार ब्लड प्रेशर लो रह रहा है तो उसके लिए क्या करना है, उसके लिए भी बता रहे हैं। तो जो भी हाई ब्लड प्रेशर का कारण था और लक्षण था, दोनों का सेम ही है, अंतर कुछ नहीं है। और हाई ब्लड प्रेशर के लिए या Low blood pressure के लिए या डायबिटीज के लिए दवा की आवश्यकता नहीं है। ये एक व्यापार बन चुका है। आपको ऐसा लगता है कि आज इस देश में डॉक्टरों की कमी भी नहीं है? आप हमें भी देख रहे होंगे, बहुत सारे ये सोच रहे होंगे कि ये कब से डॉक्टर बन गया, ये क्या बता रहा है। कुछ कमेंट्स भी पढ़ने को मिला। हम उनसे ये पूछना चाहते हैं कि इस देश में बहुत सारे डॉक्टर हैं और सब डॉक्टर डायबिटीज और ब्लड प्रेशर और हार्ट पे ही काम कर रहे हैं, क्या कभी कोई पेशेंट ठीक हो रहे हैं? आज हमारे यहाँ तक, कल आपके यहाँ, कल आपके यहाँ, तक परसों किसी और के यहाँ, ऐसा क्यों? क्यों हम बहुत सारे वीडियो देख रहे हैं जिसमें देख रहे हैं कि ब्लड प्रेशर को गारंटी ले रहे हैं लोग ठीक करने के लिए, शुगर को गारंटी ले रहे हैं एकदम जड़ से ठीक कभी होगा ही नहीं दोबारा, और सब चीज़ दिखा करके अंत में कहते हैं कि बस दवा जो देते हैं और खान पान जो देते हैं उससे लोग ठीक हो जाते हैं। और जब खान पान ही बदल लेगा तो फिर उसको दवा की क्या आवश्यकता है, वो तो पहले से ही ठीक है। यदि आपका ब्लड प्रेशर लो रहता है या ब्लड प्रेशर हाई रहता है या ब्लड शुगर हाई है या लो है, मान लिया जाए, ये सारे समस्या आपको रहता है और इसके लिए आप खान पान दिनचर्या बदल लेते हैं तो आपको दवा की आवश्यकता नहीं है, आप पहले से ही ठीक है। वो तो आपका लापरवाही है, वो लापरवाही है, आप लापरवाह आदमी हैं, आप समझिए कि इग्नोर कर रहे हैं, अनदेखा कर रहे हैं, जिसके वजह से आपको दवा लेने की प्रयास कर रहे हैं, सोचते हैं शॉर्टकट कुछ हो जाए, ऐसा नहीं है। यदि ब्लड प्रेशर लो है, इस वीडियो में जो बता रहे हैं आप उसको करना शुरू कर दीजिए। दोस्तों, विशेष करके मैं गॉल ब्लैडर स्टोन या किडनी स्टोन पे काम करता हूँ। यदि आपके दोस्तों यारों रिश्तेदारों में किसी को भी गॉल ब्लैडर में स्टोन हो तो आप एक बार ज़रूर संपर्क कर सकते हैं। और घर बैठे किसी भी समस्या का इलाज खुद से करना चाहते हैं, किसी भी बीमारी का इलाज करना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आप हमसे जुड़े और अपने समस्या का इलाज खुद से करें। आप जुड़ने के बाद समझिए कि घरेलू डॉक्टर आप बन जाएंगे।
आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा। जो आप देखते रहते हैं कि 20 जड़ी बूटियों को मिलाकर हमने इस दवा को तैयार कराया और इसको आप 1500 2000 में ले जाओ, आपको कहीं देने की आवश्यकता नहीं। आने वाले समय में आप खुद घर का वैद्य बन जाएंगे और सभी जड़ी बूटियों को बनाकर प्रयोग करने लगेंगे, पूरे तरीके से ठीक होने लगेंगे। खैर उतना बात नहीं करेंगे। यदि गॉल ब्लैडर में स्टोन है तो ज़रूर संपर्क कीजिए। आज यदि ब्लड प्रेशर है, शुगर है, या तो हाई है या तो लो है, इसके लिए डॉक्टरों की भी आवश्यकता नहीं। हाँ, इसका एक अंतिम स्टेज होते उस टाइम डॉक्टरों की सलाह और आवश्यकता भी पड़ती है, लेकिन स्टार्टिंग में इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। और अंत में क्या करते हैं, पहले अंग्रेजी दवा लेते लेते, फिर आयुर्वेदिक दवा लेते हैं, फिर होम्योपैथ का लेते हैं, दवा सब दिन खाते रहते हैं, लेकिन कभी सोचा है कि ये होता क्यों है, इसको कैसे ठीक करें हम? कभी डॉक्टर आपको बताए हैं कि अरे दवा मत ले जाओ, सिर्फ खान पान लो और ठीक हो जाओगे? कभी नहीं बताया होगा, सिर्फ बोल दिया होगा खान पान ये कर लो ठीक हो जाओगे। ये बहुत बड़ा व्यापार बन चुका है और आप उस व्यापार का ग्राहक हैं। यानी कि समझिए कि आपसे ही इस बिजनेस को किया जा रहा है। यानी कि आप हर घर में ब्लड प्रेशर के पेशेंट देख रहे हैं, शुगर के पेशेंट देख रहे हैं, तो आप व्यापार का हिस्सा न बने, ग्राहक न बने। आप इस चीज़ को देखें कि हम कैसे ठीक हो सकते हैं और इसमें क्या करेंगे कि हम हमेशा के लिए ठीक हो सकते हैं, उस पर आप जाएं। क्या दवा कोई अच्छी चीज़ है जो आप ले रहे हैं सदियों से, और हर ऐसे दवा ले रहे हैं जैसे लग रहा है कि चीती ले रहे हैं, रोटी या चावल ले रहे हैं। मैंने बहुत सारे पेशेंट देखा है कि शुगर की गोली ले लेते हैं और उसके बाद खाना खाते बोलते भाई जिएंगे तो खाएंगे, और बाद में 15 साल 20 साल बाद उनका किडनी लीवर सब फेल हो जाता है। देखते हैं कि पड़े पड़े बिछावन पे सब चीज़ कर रहे हैं। अब 5 साल उनका, 10 साल उनका जीवन कैसे कटता है अब वही जानते हैं। और आप लोग भी गांव समाज या देख रहे होंगे, आपको भी पता चल रहा है, रोशनी चली जाती है। तो भले आप शॉर्टकट के चक्कर में आज आपको मज़े आ रहे हैं, लेकिन आने वाले समय में बहुत कष्ट करना पड़ेगा आपको। इसलिए यदि आप ब्लड प्रेशर आपका लो है तो सबसे एक आसान नुस्खा बता दे रहे हैं, और ये सब लोग जानते हैं, ऐसा नहीं कि मैं कुछ नया बता रहा हूँ। और यदि आप ये जानना चाहते हैं कि Low blood pressure के लिए कौन-कौन से अंग्रेजी दवा डॉक्टर चलाते हैं, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक है, उस वीडियो को जाकर देख सकते हैं। और यदि ये जो नुस्खा बताने जा रहे हैं, एक चैनल पे दूसरे चैनल पे हम इस पे अनुभव शेयर करते हैं, उसमें बताते हैं कि कितने मरीज करेंगे, कितने मरीज को इस नुस्खे से फ़ायदा मिला है और मिलेगा, उस पर विस्तार से चर्चा करते हैं। यदि उस वीडियो को भी देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक है। अब देर नहीं करते, अब नुस्खा बता देते। सबसे पहले 1.25 लीटर पानी गर्म गुनगुना सुबह खाली पेट में लेना शुरू कर दीजिए। शौचालय जाने से पहले या ब्लड प्रेशर हाई हो, लो हो, शुगर हाई हो, लो हो या समस्या कुछ भी हो, उससे मतलब नहीं, एक ही आदत बना लीजिए।
पहला काम। दूसरा काम, जो आपके घर में जब भी आपको इस तरीके का लक्षण दिखे, जैसे चक्कर आना, जैसे मैंने बताया है, धुंधलापन दिखाई देना, कमजोरी, ये सब जब भी आपको लगे और यदि समय मिले, यदि बगल में डॉक्टर हैं तो आप जांच भी करा सकते हैं। ज़्यादा कोई महंगा जांच नहीं आता है, दस से पंद्रह रुपया में लोग जांच करके बता देंगे। यदि वैसा नहीं है तो लक्षण के अनुसार उपचार करना चाहते हैं तो आप बीस ग्राम या गुड़ ले लीजिए, जिसको मीठा बोलते हैं हम लोग, चीनी नहीं, गुड़, गुड़ बीस ग्राम गुड़ ले लीजिए। उसमें घर का जो नमक है वो लेना चाहते हैं तो ले लीजिए, या तो सेला नमक डाल लीजिए। एक गिलास पानी में बीस ग्राम गुड़, सेला नमक और उसमें आप नींबू निचोड़ लीजिए और पी जाइए। यानी कि ब्लड प्रेशर ज़्यादा लो है तो दो से तीन बार चार चार घंटे पर ले लीजिए, समाप्त होने यानी दो से तीन दिन लेंगे आपका सही हो जाएगा। फिर कभी आवश्यकता पड़े भविष्य में तो फिर ले सकते हैं, इसी उपचार से आप ठीक हो सकते हैं। हाँ, अब तुरंत अब देखिएगा कमजोरी के वजह से भी चक्कर आता है तो ये सारे चीज़ जांच के विषय जांच करा कर लेंगे तो सही रहेगा, लेकिन इस सब के लिए दवा की आवश्यकता नहीं है। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वीडियो शेयर कीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।